Hello friends, welcome to Swigi's kitchen. Friends, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे सकट चौथ 2021 में कब मनाया जाएगा, क्योंकि इसकी तारीख को लेकर काफ़ी कंफ्यूजन चल रहा है। इस वीडियो में आपको सकट चौथ की सही तारीख के बारे में बताऊंगी और इसकी पूजा का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा और सकट चौथ वाले दिन चंद्रोदय का सही समय क्या रहेगा। इसके अलावा सकट चौथ व्रत की संपूर्ण पूजा विधि भी मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हर माह में दो चतुर्थी आती है, एक शुक्ल पक्ष में जिसे विनायक चतुर्थी कहते हैं और दूसरी कृष्ण पक्ष में जिसे संकष्टी चतुर्थी कहा जाता है। लेकिन इन सभी में माघ मास की संकष्टी चतुर्थी का विशेष महत्व माना गया है, जिसे सकट चौथ, संकटा चौथ या tilkut chauth के नाम से जाना जाता है। आपको बता दें कि संकष्टी का अर्थ होता है संकटों का हरण करने वाली चतुर्थी। इस व्रत में भगवान गणेश जी की पूजा होती है। इस दिन माताएं अपनी संतान की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती हैं और उनके खुशहाल जीवन की कामना करती हैं। इस दिन व्रत रखकर भगवान गणेश जी की विधिवत पूजा की जाती है और उन्हें तिल के लड्डुओं का भोग लगाया जाता है। रात्रि में चंद्रोदय के बाद चंद्रमा को अर्घ्य देकर ही व्रत का पारण किया जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इस दिन व्रत रखने से भगवान गणेश जी सभी कष्टों से मुक्ति दिलाते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं सकट चौथ की पूजा विधि के बारे में, जो कि इस प्रकार है। सकट चौथ के दिन भगवान गणेश जी के साथ चंद्रदेव की पूजा भी की जाती है। इस दिन महिलाएं निर्जला व्रत रखती हैं। इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान करने के बाद तारों की छांव में ही व्रत का प्रारंभ करते हुए निर्जला व्रत शुरू किया जाता है और व्रत का संकल्प लिया जाता है। इसके बाद इस दिन पूरा समय मन ही मन श्री गणेश जी के नाम का जाप करें और सूर्यास्त के बाद फिर से स्नान करके स्वच्छ वस्त्र धारण करें और गणेश जी की पूजा की तैयारी करें। सर्वप्रथम पूजा स्थल को गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें और एक लकड़ी की चौकी पर लाल या पीला वस्त्र बिछाकर भगवान गणेश जी की प्रतिमा को स्थापित करें। अब इसके बाद कलश की स्थापना करें। सबसे पहले चावल से अष्टदल कमल बना लें और कलश में शुद्ध जल भरकर उसमें एक सिक्का, सुपारी, हल्दी की गांठ और फूल डालकर उसके ऊपर नारियल स्थापित करें और कलश के मुख पर मौली बांध लें और नारियल को लाल कपड़े में लपेटकर मौली बांध दें और कलश के ऊपर स्थापित कर दें। इसके बाद आप गणेश जी की विधिवत पूजा अर्चना करें। सर्वप्रथम गणेश जी को तिलक करें और अक्षत अर्पित करें और इसके अलावा गणेश जी को दूर्वा भी अर्पित करें और नैवेद्य में तिल या गुड़ के बने हुए लड्डू, शकरकंद, अमरूद, गुड़ और घी का भोग लगाएं और धूप दीप जलाकर गणेश जी की पूजा करें। इसके बाद भगवान गणेश जी के मंत्रों का जाप करें। ओम गंग गणपतये नमः या ओम श्री गणेशाय नमः मंत्र का कम से कम 108 बार जाप करें और इसके बाद सकट चौथ व्रत की कथा सुनें और तत्पश्चात भगवान गणेश जी की आरती करके विधिवत पूजा को संपन्न करें। फिर इसके बाद चंद्र पूजन की तैयारी करें। चतुर्थी के दिन जब रात को चंद्रोदय हो तो चंद्रमा की पूजा कर अर्घ्य देना चाहिए। आप चंद्रमा को जल अर्पित करें और चंद्रमा को धूप दिखाकर तिल गुड़ का भोग अर्पित करें और उनसे आशीर्वाद लें और इसके बाद आप अपने व्रत का पारण करें। चलिए अब बात करते हैं कि सकट चौथ व्रत 2021 में कब मनाया जाएगा। तो आपको बता दें कि सकट चौथ का व्रत 31 जनवरी 2021 दिन रविवार को मनाया जाएगा और चतुर्थी तिथि की शुरुआत 31 जनवरी 2021 रात आठ बजकर चौबीस मिनट पर होगी और चतुर्थी तिथि की समाप्ति 1 फरवरी 2021 की शाम को छः बजकर चौबीस मिनट पर होगी और इस दिन चंद्रोदय का समय रात 9 बजे रहेगा। तो दोस्तों, अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मैं फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ। जय माता दी।